Hello friends, welcome to my YouTube channel Toronto Diaries. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जी टू और G Drive Test में एग्जामिनर क्या-क्या स्किल्स चेक करता है और क्या-क्या चीज़ें हमारी एज अ ऑब्जर्वेशन होनी चाहिए। Let's get started. सो चार जो मेन चीज़ें हम बात करेंगे इस वीडियो में वो है traffic check, signal, speed and space. ये चार चीज़ें हैं जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो हमें ध्यान रखनी है। उसके बाद हम बात करेंगे कि कौन-कौन से मैन्यूवर्स हमें कराए जाते हैं। पहली बात है Traffic Check. सो वो ये देखना चाहते हैं कि रोड पे हम कैसे Traffic Check करते हैं। हमें हर पाँच से दस सेकंड में लेफ़्ट, राइट और सेंट्रल बैक मिरर देखना होता है कि हमारे पीछे की क्या सिचुएशन है, हमारे लेन्स में क्या हो रहा है लेफ़्ट और राइट। कभी भी हम किसी Intersection को क्रॉस करते हैं तो हमें Traffic Check करना होता है। इवन दो हमारी ग्रीन लाइट है बट स्टिल हमें लेफ़्ट राइट चेक करना होता है। कोई चांसेस हैं कि एंबुलेंस आ रही हो या फायर ब्रिगेड आ रही हो या पुलिस की कार आ रही हो। कभी भी पॉसिबल है कि एक पेडेस्ट्रियन भागता हुआ आ रहा है, स्नोफॉल हो रही है, उसको लगा कि मैं क्रॉस कर लूँ रोड, तो इसीलिए Traffic Check और पेडेस्ट्रियन चेक करना सबसे इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहली स्किल जो आपके अंदर होनी चाहिए वो है कि आप कंटिन्यूसली स्कैन करें कि आपके दोनों तरफ या I would say कि चारों तरफ क्या सिचुएशन है ट्रैफिक का बिफोर डूइंग एनी एक्टिविटी। जैसे कि आपको लेन चेंज करना है तो आप पहले Traffic Check करेंगे, आपको टर्न होना है तो आप पहले Traffic Check करेंगे, आपको Intersection क्रॉस करना है, चाहे वो रेड लाइट है या वो ग्रीन लाइट है या वो स्टॉप साइन है, आपको अपना Traffic Check करना ही करना है। दूसरा जो आपका पॉइंट आता है सिग्नल। सो सिग्नल क्या होते हैं, यहाँ पे दो तरीके के Intersection होते हैं। एक होता है कंट्रोल्ड Intersection, एक होता है अनकंट्रोल्ड Intersection. कंट्रोल्ड Intersection वो होता है जहाँ पे या तो रेड लाइट होती है और या जहाँ पे स्टॉप साइन होता है। तो that is controlled कि वहाँ पर आपको स्टॉप होके जाना है और अगर आपकी ग्रीन लाइट है, रेड लाइट नहीं है, तो इन that case आप अलाउड हो ट्रैफिक, आप अलाउड हो क्रॉस करने के लिए। और एक होता है अनकंट्रोल्ड। अनकंट्रोल्ड में क्या होता है कि आपके पास, आपकी तरफ ना तो स्टॉप साइन है और ना ही रेड लाइट है। हो सकता है कि जो दूसरी तरफ ट्रैफिक हो, जो टर्न पे ट्रैफिक खड़ा हो, उसका वो कंट्रोल्ड Intersection हो, तो वो वेट करेगा और आपको जाने देगा। तो वो दोनों Intersection आपसे क्रॉस करवाते हैं और आपका बिहेवियर ऑब्जर्व करते हैं। अगर वो कंट्रोल्ड Intersection है तो कैसे आपने स्टॉप किया, आप रुके, कैसे आपने वहाँ पे और अपना मैन्यूवर्स करे, जैसे आपको लेफ्ट राइट देखना है या अगर वो रेड लाइट है तो आप रुके रहे और फिर जब आपकी ग्रीन लाइट हुई तो आप चले। और अगर आपका जैसे आपको राइट टर्न लेना है रेड लाइट पे और वो अलाउड है तो आपको उसे स्टॉप साइन समझना है, तीन सेकंड के लिए वेट करना है जो आप एक नॉर्मली स्टॉप साइन पे करते हैं, एंड then आपको ट्रैफिक ऑब्जर्व करना है कि आपके लेफ्ट से जो स्ट्रेट लेन आ रही है वहाँ से ट्रैफिक आ रहा है या नहीं आ रहा है। सो लास्ट लेन क्लियर है या नहीं है। अगर लास्ट लेन क्लियर है तो आप राइट टर्न लेके लास्ट लेन में मर्ज कर सकते हैं। और अगर आपकी विजिबिलिटी नहीं है तो आपको थोड़ा सा पीक इन करना है, तो आप अपने पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग के ऊपर चढ़ सकते हैं हल्का सा और आप देख सकते हैं। तो वो ये सारे बिहेवियर आपके ऑब्जर्व करते हैं। तो ये दूसरा हो गया हमारा सिग्नल। थर्ड थिंग जो वो चेक करते हैं वो है Speed. सो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि क्या आप Speed मेंटेन कर रहे हो। Let's say कि आप सिटी में ड्राइव कर रहे हो, फोर्टी की Speed लिमिट है या फिफ्टी की Speed लिमिट है, सो, क्या आप मेंटेन कर रहे हो। सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात होती है लेन चेंज करते हुए। मैंने बहुतों को देखा है कि जब वो लेन चेंज कर रहे होते हैं तो उनकी Speed कम हो जाती है, क्योंकि जब वो Traffic Check करते हैं या वो मिरर देखते हैं तब तक वो अपना पेडल गैस से हटा देते हैं तो उनकी Speed ड्रॉप होती है। तो उसमें आपको नेगेटिव मार्क्स मिलेंगे और वो आपका एक रीज़न हो सकता है अगर आप इन केस फेल होते हैं तो। सो मेक श्योर कि आप अपनी Speed मेंटेन करके चलें। चौथी जो चीज़ है वो है Space. सो, हमें एक सेफ डिस्टेंस पे गाड़ी चलानी होती है आगे वाली गाड़ी से। सो, मीटर्स में इसको जज नहीं किया जा सकता, क्योंकि एक तो पहली बात आपको नहीं पता चलेगा कि आपके आगे वाली गाड़ी कितना दूर है, और सेकंड थिंग आपकी जब Speed ज़्यादा होगी तो आपको ज़्यादा गैप चाहिए, और आपकी जब Speed कम होगी तो आपको कम गैप चाहिए। सो आइडियली आपके और आपकी आगे आगे वाली गाड़ी के बीच में टू से थ्री सेकेंड्स का गैप होना चाहिए। Let's assume कि उस गाड़ी ने एक पोल क्रॉस किया है, तो आप अपनी काउंटिंग शुरू करते हैं, second one, second two, second three. तो जब तक आप उस पोल के पास पहुंचे तब तक सेकंड टू आपका आ जाए, तो ये आपको पता चलता है कि आप दोनों गाड़ी के बीच में दो सेकंड का गैप है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। अब हम बात करेंगे कि वो एक टेस्ट में आपसे क्या-क्या Manoeuvre कराते हैं। पहला Manoeuvre जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है टर्न। सो वो ये चेक करते हैं कि कैसे आप टर्न लेते हैं। मान के चलिए कि आप बीच वाली लेन में ड्राइव कर रहे हैं और वो आपको बोलता है कि आपको लेफ्ट टर्न लेना है। सो अब आपको लेफ्ट टर्न लेना है तो पहली बात आपको बीच वाली लेन से लेफ्ट वाली लेन में आना होगा। सो, आप उसमें इंडिकेटर देंगे, आप उसमें अपना मिरर चेक करेंगे, ब्लाइंड स्पॉट चेक करेंगे, आप लेन चेंज करेंगे, और उसके बाद वो Intersection जो है वो कंट्रोल्ड Intersection है, अनकंट्रोल्ड Intersection है, और कैसे आप टर्न लेंगे ये चीज़ें वो चेक करते हैं। दूसरी चीज़ जो हम बात करेंगे वो Intersection की है, जो हमने पहले ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि how you clear the intersection, how you drive through the intersection. आप Intersection से कैसे ड्राइव करी आपने, आपका कंट्रोल्ड Intersection था या आपका अनकंट्रोल्ड Intersection था, सो वो हो गया। तीसरी चीज़ जो हम बात करते हैं वो है Freeway Driving की और Highway Driving की। सो Highway Driving पे जब आप जी टेस्ट देने जाते हैं तो वो ये चेक करते हैं कैसे आप मर्ज कर रहे हैं। सो let's say कि जब आप हाईवे की तरफ मुड़ रहे थे तो आपकी Speed थर्टी की थी और हाईवे पे जो Speed है वो हंड्रेड की है। सो आपको इमीडिएटली अपनी गाड़ी को एक्सेलरेट करके हंड्रेड की Speed पे लेके जाना है और हंड्रेड पे आपको मर्ज करना है ड्राइविंग लेन में।
सो वो ये चेक करेंगे कि कैसे आप मर्ज करते हैं, आपने स्पीड एक्सेलरेट करी नहीं करी, आपने Traffic Check किया नहीं किया और आपने मर्ज किया। एक बात और ध्यान रखना कि अगर जो आपका रैंप है, एक्सेलरेशन रैंप, वो आप शुरुआत में मर्ज ना करें, कम से कम 60 टू 70 परसेंट अपने एक्सेलरेशन रैंप को यूज़ करें और उसके बाद आप मर्ज करें। ये बहुत बड़ा एक फैक्टर होता है जिसमें आपके पॉइंट्स डिडक्ट हो सकते हैं। मर्ज करने के बाद वो आपको बोलेंगे लेन चेंज करने के लिए, तो वहाँ पे आपका वो लेन चेंज चेक करते हैं कि आप Traffic Check कर रहे हैं या नहीं कर रहे हो, लेन चेंज कर रहे हो, कैसे कर रहे हो। और उसके बाद जो दूसरा तीसरा जो मैन्यूवर्स होता है Highway Driving में, वो होता है एग्जिट का। सो मैक्सिमम केसेस में जब भी आप एग्जिट लेते हो, आप दूसरे हाईवे पे नहीं जाओगे, आप किसी सिटी रोड पे आप उतरोगे, तो सिटी रोड पे उतरोगे या ज़्यादातर टाइम्स पे टर्न होता है तो आपकी स्पीड लिमिट कम होती है। सो वहाँ पर आपको येलो बोर्ड मिलेगा जिसमें आपकी स्पीड लिमिट लिखी होगी। So it could be like sixty, maybe आप हाईवे पे हंड्रेड पे थे तो आपकी सिक्सटी की स्पीड लिमिट है। तो आपको अब जब आपने अपनी एग्जिट लेन ली तो आपको अपनी स्पीड ड्रॉप करनी शुरू करनी है और जब आपका वो बोर्ड आता है तब तक आप अपनी गाड़ी की स्पीड सिक्सटी कर लें। मेक श्योर कि जो आप ड्राइविंग लेन पर है वहाँ पर आप स्पीड रिड्यूस ना करें, क्योंकि वो भी नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि उसकी वजह से पीछे वाला Traffic डिस्टर्ब हो रहा है आपके। सो आप पहले एग्जिट लेन पे मर्ज करें, उसके बाद जब तक आपका वो बोर्ड आता है तब तक आप अपनी स्पीड ड्रॉप करके ले आएँ, या तो वो सिक्सटी हो या फोर्टी हो या थर्टी हो, जो भी स्पीड हो उस पर आ जाए। उसके बाद वो नॉर्मल सिटी ड्राइविंग के मैन्यूवर्स चेक करते हैं, जिसमें आपका दो सिमिलर मैन्यूवर्स हैं, जैसे कि Road Side Stop और जैसे कि आपका Parallel Parking. तो दोनों में आपको इंडिकेटर देना है, Traffic Check करना है, गाड़ी रोकनी है। पार्किंग में आपको बैक करके लगानी है और Road Side Stop में आप नॉर्मली सीधे चलते हुए आप रोड साइड पे स्टॉप लेंगे। आपका कर्व से डिस्टेंस कितना है, और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपकी वो अपहिल पार्किंग है कि डाउन हिल पार्किंग है। अगर आपकी अपहिल पार्किंग है इस तरीके से, सो आपको मेक श्योर करना है कि आपका स्टेयरिंग जो है वो लेफ्ट की तरफ है, ताकि वो अगर गाड़ी की पार्किंग ब्रेक हट गई तो वो जाके कर्व से टच हो जाए। सिमिलरली अगर आपका वो डाउन हिल पार्किंग है तो आपको मेक श्योर करना है कि जो आपका स्टेयरिंग है वो राइट की तरफ है, ताकि अगर आपकी पार्किंग ब्रेक हट गई और आपकी गाड़ी आगे की तरफ मूव करे तो आपकी गाड़ी कर्व से ज़्यादा जाकर टच कर जाए और एक्सीडेंट होने के चांसेस ना हो, रोड के बीच में ना चली जाए और किसी का एक्सीडेंट ना हो जाए। सो इस तरीके से वो आपके मैन्यूवर्स चेक करते हैं। उसके बाद कैसे आप अपनी गाड़ी पिकअप करते हैं, वही आपने Traffic Check किया, आपने सिग्नल दिया, ब्लाइंड स्पॉट देखा और आपने अपनी गाड़ी को चलाया। अपार्ट फ्रॉम that वो कोशिश करते हैं कि आपको रेजिडेंशियल एरिया में भी चलवाएं और आपको बिजनेस एरिया में भी चलवाएं, जहाँ पे थोड़ा शॉप हो, थोड़ा स्पीड लिमिट ज़्यादा हो, फोर्टी फिफ्टी की रेजिडेंशियल एरिया है, स्कूल है, स्पीड लिमिट थर्टी हो सकती है, फोर्टी हो सकती है, बेस्ड ऑन कि आप Ontario में कहाँ पर अपना टेस्ट दे रहे हो या कनाडा में आप कहाँ पर टेस्ट दे रहे हो। सो इस तरीके से वो ये सारे आपके मैन्यूवर्स चेक करते हैं। लास्ट चीज़ जो मैं बात करना चाहूँगा वो है Three Point Turn. सो जब आप Road Side Stop करते हो या Parallel Parking करते हो, उसके बाद वो आपसे एक Three Point Turn करवाते हैं कि आप नॉर्मल एक छोटी रोड पे जा रहे हो जहाँ पे आपकी गाड़ी एक बार में यू टर्न नहीं ले सकती है, सो वहाँ पे आपको अपना गाड़ी को टर्न करना है। इसके बाद हम आते हैं कि कौन सा कौन से मैन्यूवर्स आपको g2 test में करने हैं और कौन कौन से मैन्यूवर्स आपको g test में करने हैं।
सो g2 test में आपको अपार्ट फ्रॉम Highway Driving ये सारे के सारे मैन्यूवर्स करने हैं। वो ये सारी चीज़ें आपसे टेस्ट करते हैं और ये जो टेस्ट होता है ये लगभग 20 मिनट के आसपास होता है। तो 20 मिनट में वो आपको पूरी सिटी में ड्राइविंग करवाएंगे, थोड़ा सा बिजनेस एरिया भी होगा, थोड़े कर्व्स भी होंगे रोड पे, वो आपकी Speed Check करेंगे कि आप Speed मेंटेन कर रहे हो, Space मेंटेन कर रहे हो, सिग्नल दे रहे हो टर्न लेते हुए या नहीं लेते हुए, सिग्नल्स पे आप कैसा बिहेव कर रहे हो और, और आप Traffic Check कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, ये सारी चीज़ें वो आपकी चेक करते हैं। उसके अलावा जब आप जी टेस्ट देते हैं तो आजकल क्या है, बैकलॉग बहुत ज़्यादा है जी, g2 test के बाद जी टेस्ट का, तो उन्होंने उस टेस्ट को छोटा कर दिया है। सो, क्योंकि g2 test में आप सिटी ड्राइविंग कर चुके हो, आप Three Point Turn, Parallel Parking, Road Side Stop, residential area driving, ये सारी चीज़ें कर चुके हो, तो ये एग्जाम्प्ट कर दी हैं फॉर सम टाइम। तो 15 टू 20 मिनट्स का टेस्ट होता है, आप इजीली उसको क्लियर कर सकते हैं। आई होप आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ लाइक इट और subscribe to my channel. It will motivate me to make such good amazing videos for you guys. Stay blessed, have a good one. Thank you, bye bye.